हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy क्लासेस में। आज के हमारे History के प्रीक्योर में पिछले दो वीक के करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे, राइट। तो लास्ट वीक जो था वो ट्यूसडे को, अ, रिपब्लिक डे था, तो हमने आपके साथ अपने कोर्सेज डिस्कस किए थे। आज हम पिछले दो वीक के प्रीक्योर आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले रीसा के बारे में बात करते हैं। ये न्यूज में थी। तो रीसा है क्या? ये कस्टमरी त्रिपुरा की फीमेल अटायर है, राइट। त्रिपुरा की कस्टमरी फीमेल अटायर है। It is one of the three parts of a customary female attire of Tripura. बाकी जो दो पार्ट्स हैं वो है रिग्नई और रिकुतु। तो रीसा जो है ये एक हैंड वोवन क्लॉथ है, हाथ से बुना गया, राइट। अ, इसको as a head gear, as a stole, as an upper cloth, as an honorary gift भी यूज किया जाता है। जैसे हम नॉर्थ इंडिया में शॉल यूज करते हैं, वैसे त्रिपुरा में ये रीसा क्लॉथ को यूज करते हैं टू ऑनर समवन। Then उसके अलावा रिग्नई जो है ये lower part of the body को कवर करने के लिए यूज किया जाता है। रितुकु जो है वो upper half of the body के लिए यूज किया जाता है। तो रितुकु, then रिग्नई एंड कवर करने के लिए रीसा, राइट। तो बेसिकली ये एक, अ, आपको चीज याद रखनी है कि क्या तीन पार्ट्स हैं वो। Then और क्या-क्या पर्पसेस हैं, किस चीज के लिए यूज किया जाता है। It is like a chunari और a pallu of the Indian sari. तो it is use to cover the head of a newly married Tripura, Tripuri women. इसके अलावा सोशल पर्पसेस भी हैं। सोशल पर्पस क्या है कि when a girl enters adolescence, right, बारह चौदह साल की उम्र में जब वो जाती है तो एक उसको रीसा दिया जाता है पहनने के लिए, और एक पूरी सेरेमनी होती है। There is an event called Risa ceremony, right. आप प्रे करते हो, जो एल्डर वुमन है वो आपकी वेलबींग के लिए प्रे करती हैं भगवान को, राइट। तो ये चीजें हैं। Then इसके अलावा साथ-साथ वो रिलीजियस फेस्टिवल्स लाइक गरिया पूजा के लिए यूज किया जाता है। अगर मेल्स इसको यूज कर रहे हैं तो they use it as a head turban during weddings and festivals, as a kamarband over the dhoti, और as a head scarf by both, uh, boys and girls, और even as a muffler during winters. इसको मेकशिफ्ट आप एक बेबी कैरियर भी बना लेते हैं पीठ पे बांधने के लिए, राइट। तो त्रिपुरा कस्टमरी वेयर के बारे में हमने बात करी, रीसा, रिगनई और रिकुतु, राइट।
त्रिपुरा का कस्टम, कस्टमरी अटायर। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब क्या इंटरेस्टिंग चीज है इसके बारे में, या क्यों कॉन्टेक्स्ट में आया, क्यों न्यूज में आया? तो त्रिपुरा सरकार जो है, it is now trying to promote Risa as the signature textile of Tripura, right. तो इसको प्रमोट करना चाहते हैं वो under the sort of ambitious vocal for local slogan, under the Atmanirbhar Abhiyan policy for self employment, right. Multiple हमारे आइडियाज हैं, विजन्स हैं जिनके अंडर ये फिट बैठता है, राइट, कि हैंड वोवन है, इंडिजिनस है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा, लोकल चीज है ये। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये न्यूज में रहा है रिसेंटली। ठीक है जी, रीसा के बारे में हमने बात करी, आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज, अगली न्यूज के लिए चलते हैं तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में कीलादी में आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स मिली हैं जो एंशिएंट अर्बन तमिल सिविलाइजेशन के बारे में कुछ हमें इंफॉर्मेशन देती हैं, और इससे इंकरेज होते हुए जो central advisory board for archaeology है उन्होंने परमिशन दे दी है कि और भी सात जगह पे एक्सकवेशन करी जाए ताकि और एविडेंस बरामद किए जा सके about this ancient urban Tamil civilization. तो ये है वो जगहें जहां पे और साइट्स डिग अप करी जाएंगी। तो आइडिया है न्यू स्टोन एज साइट्स ढूंढने का, राइट। साथ ही साथ थमिरापरनी रिवर सिविलाइजेशन के बारे में कुछ एविडेंस बरामद करने का, कुछ और इंफॉर्मेशन बरामद करने का आइडिया है। तो ये कहानी है तमिलनाडु में जो अब एक्सकवेशन करी जाएंगी उनकी। देन आगे बढ़ते हैं, थिरुवल्लुवर डे के बारे में बात करते हैं। तो इनिशियली 1935 में सेलिब्रेट किया गया था मई 1718 को, लेकिन अब मॉडर्न जमाने में it is a part of Pongal celebrations and falls either on January 15 और 16 and is celebrated in Tamil Nadu as Thiruvalluvar day. तो Thiruvalluvar, a poet, philosopher, a cultural icon of the Tamils, known for his most popular work as Thirukkural, which is part of your Sangam literature, a collection of couplets on ethics, politics, economy and love. तो कौन थे थिरुवल्लुवर, कब पैदा हुए, कौन सी सदी में जिए, इसके ऊपर हिस्टोरिक हिस्टोरियंस जो है वो डिवाइडेड हैं, बहुत एविडेंस क्लैरिटी नहीं है। बट थिरुवल्लुवर का जो प्राइमरी वर्क है Thirukkural, it contains 1330 couplets divided into 133 sections of 10 couplets each. तो उनकी उनका जो वर्क है उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन है, उनके बारे में अभी उतनी इंफॉर्मेशन नहीं है। और जो ये इनका वर्क है थिरुकुरल, टीचिंग्स ऑन धर्म, अर्थ और काम, इसके ऊपर हमें ये टीचिंग्स देता है। Then Thiruvalluvar की सोशल सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है, जैसे कि हमने बात करी कल्चरल आइकन है ये तमिल्स के लिए, राइट। तो इनके स्टैचूज जो हैं सेवरल जगहों पे हैं, इनके, इनके लिए एक टेम्पल डेडिकेटेड है, एक Ekambareswar temple complex in Mylapore, right. Then एक टेम्पल मेमोरियल कॉल्ड वल्लुवर कोटम बनाया गया था चेन्नई में। Then Kanyakumari में भी थिरुवल्लुवर का एक 133 फीट टॉल स्टैचू है। Then Russell square London में भी इनका थिरुवल्लुवर का एक स्टैचू है outside the school of oriental and African studies. तो very very significant personality Thiruvalluvar. आगे बढ़ते हैं, अगली खबर। तो सुलावेसी आइलैंड है एक इंडोनेशिया में, यहां पे हमें एक, हमने एक केव पेंटिंग डिस्कवर करी है। तो ये केव पेंटिंग जो है एक वाइल्ड बोर रिप्रेजेंट करती है, which is endemic to the Sulawesi island of Indonesia. इसको सुलावेसी वॉटी पिग कहते हैं, राइट। ये आपके सामने आप देख सकते हैं इमेज जो केव पेंटिंग की जो हमने डिस्कवर करी है। तो इसमें क्या है, रेड ओक्र पिगमेंट की ये के द्वारा बनाई गई ये केव पेंटिंग है, wherein a Sulawesi warty pig is observing some kind of, uh, interaction और कॉन्फ्लिक्ट और something between two other warty pigs. अब ये माना जा रहा है कि this cave painting can be dated back to more than 45,000 years and is probably the earliest cave painting ever discovered, right? और ये जो, uh, Sulawesi warty pig है, this, this pig generally hunted by humans for tens of thousands of years, is the most depicted animal in the Ice Age rock art of this Sulawesi island. तो बहुत ही एक सिग्निफिकेंट, uh, डिस्कवरी है जो ये हमें हुई है। आगे बात करते हैं जल्लीकट्टू की। तो जल्लीकट्टू और इरुथजुवुथल, इरुथजुवुथल और literally meaning embrace the bull, एक एंशिएंट स्पोर्ट है, uh, तमिलनाडु का। This term Jallikattu comes from the Tamil terms Salikasu, which means coins, and Kattu means a package. तो बेसिकली जो बुल है उसके गले के अराउंड एक, एक बैग टांग दिया जाता था कॉइन्स से भरा हुआ, और जो यंग मैन होते थे They, their objective was to run with the bull and ये कॉइन्स का बैग बुल के गले से निकालना, और अगर निकाल पाए तो वो कॉइन्स का बैग उनका, राइट। ये प्राइज मनी होती थी जो बुल के हॉर्न्स के साथ टाई की जाती थी। अब because of the colonial rule, this Salli Kasu Kattu, this became Jallikattu. ठीक है, क्या क्या एविडेंसेस हैं हमारे पास इसके एंशिएंट स्पोर्ट होने के? तो मोहनजोदारो में हमें एक सील मिली थी 1930s में, जो ये बुल फाइटिंग प्रैक्टिस जो है उसको बहुत क्लियरली रिप्रेजेंट करती है। देन हमें ऑलमोस्ट साढ़े तीन हजार साल पुरानी रॉक पेंटिंग्स मिली हैं कर्रीकयूर विलेज में तमिलनाडु में, जहां पे young men are shown chasing bulls with big humps, तो वो भी इस जल्लीकट्टू को ही रिप्रेजेंट करती है। आप देख सकते हैं ये इंडस वैली की सील है depicting the ancient sport of Jallikattu. तो अब फोकलोर ये कहता है कि जो सबसे बड़ा ओपन स्पेस होता था विलेज का, वहां पे एक अरीना बनाया जाता था जल्लीकट्टू के लिए, राइट। देन एक मेकशिफ्ट एंट्रेंस बनाई जाती थी, दोनों जो कंपीटिंग बुल्स होते थे उनको सजाया जाता था, गार्लैंड किया जाता था, ए, और gold coins, mind you gold coins wrapped in a piece of cloth, उनके हॉर्न्स को के साथ टाई कर दिए जाते थे और उन दोनों को फील्ड में छोड़ दिया जाता था। And then young men were supposed to take that bag of gold coins out of the horns of the bull. तो it was meant to जज अ मैन्स विरिलिटी, क्या स्ट्रेंथ है आपकी, कितनी एनर्जी है आप में, राइट। एंड ये एक तरीका था to win a woman's hand in marriage by proving yourself to be an able man, right. तो आप अगर कामयाब हुए इस करने में, then you could have the woman of your desire. तो ये एक पुरानी प्रथा थी जो होती थी। कलीथोगाई एक क्लासिक तमिल पोएटिक वर्क है संगम लिटरेचर का, ये भी इसके बारे में बात करता है कि कैसे bulls were a women's best friends because वो आपकी हेल्प करते थे एक काबिल पार्टनर सिलेक्ट करने में, राइट पार्टनर सिलेक्ट करने में, राइट। ये टेक्स्ट हमें यह भी बताता है कि कैसे एक इलेबोरेट तरीका था सही बुल आइडेंटिफाई करके उसको ट्रेन करने का फॉर दिस पर्टिकुलर स्पोर्ट। तो आजकल के जमाने में जो जलीकट्टू खेला जाता है, फार्मिंग कम्युनिटी ही प्रैक्टिस करती है, खेलती है तमिलनाडु में, and they use this to hand pick the strongest bull, and जो सबसे स्ट्रॉन्ग बुल हुआ that is used as a stud for their cows, right. तो ये आजकल के जमाने में जो सिग्निफिकेंस या, आ, कस्टम प्रेवलेंट है जलीकट्टू के साथ।
राइट। कालीथोगाई के बारे में हमने बात करी। आ, ये जो पोएम्स हैं ये हमें इरु थजुवुथुल या जलीकट्टू के बारे में बताती हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, इजिप्ट चलते हैं अब तमिलनाडु से। तो इजिप्ट में आर्कियोलॉजिस्ट्स ने क्वीन नेथ का एक टेंपल अनअर्थ किया है, belonging to almost 22 2300 BCE का जो टाइम पीरियड है, 22nd, 23rd, 24th century BCE का जो टाइम पीरियड है, यहां पे उनको एक 4 मीटर लंबा पैपरस मिला है, papyrus text which is the book of the dead, a collection of spells aimed at directing the dead through the underworld. तो इजिप्ट के साथ जो भी कहानियां जुड़ी हुई हैं ममीज को लेके, उससे ही मिलती जुलती कुछ ये हमें डिस्कवरी हुई है। बेरियल वेल्स मिले हैं, कॉफिन्स मिले हैं, ममीज मिले हैं, dating back to the new kingdom time period sixteenth to eleventh century BCE. तो सकारा साइट में मिले हैं। ये सकारा साइट जो है, this is part of the ancient capital of Egypt called Memphis, right, जहां पे हमें जो बाकी जो पिरामिड्स ऑफ इजिप्ट हैं, गीजा एटसेट्रा के, वो सारे यहीं मेम्फिस की साइट पे ही बरामद हुए हैं। तो ये एक डिस्कवरी है रीसेंट टाइम की इजिप्ट में। देन वापस आते हैं domestic north India, Guru Gobind Singh ji के बारे में बात करते हैं। तो और ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से he was born on December 22nd, but उनका जो जन्म दिवस है it is celebrated according to the lunar calendar, और इस साल जनवरी ट्वेंटियथ को मनाया गया। This was 354th birth anniversary of Guru Gobind Singh ji. तो जन्म हुआ as Gobind Rai in Patna, Bihar, right. He was born to ninth Sikh Guru, Guru Tegh Bahadur ji, right. He was the 10th and the last Sikh Guru, and before his uh, passing away, he declared the holy book of the Sikhs, Guru Granth Sahib, as the final Sikh Guru. तो खालसा की इंस्टीट्यूशनलाइजेशन इन्होंने करी, जो माना जाता है कि पंजाब के ऊपर जो इतने अटैक्स हुए subsequently, the institutionalization of the Khalsa was a very important factor that prevented or absorbed some impact of those invasions in Punjab. नहीं तो well into Indian territory वो अटैक्स आ सकते थे, राइट। देन सिखिज्म के साथ जो फाइव केज की जो ट्रेडिशन uh, जुड़ी हुई है खालसा के साथ, केश, कंगा, कड़ा, किरपान और कछेरा, ये भी इन्होंने ही शुरू करी गुरु गोबिंद सिंह जी ने।
आगे बढ़ते हैं, श्री नारायण गुरु, इनके ऊपर आते हैं, इनके बारे में बात करते हैं। तो इजावा कास्ट में इनका जन्म हुआ था। सपोजिटली एक लोअर कास्ट है, बहुत एट्रोसिटीज देखी और उनके खिलाफ आवाज उठाई। एक स्लोगन दिया, one caste one religion one God for all. और अपने इस आंदोलन में ही consecrated more than 40 temples across the state, ताकि जो so called lower caste people हैं उनको टेम्पल में एंटर करने का हक मिले। तो जो फेमस वाइकोम सत्याग्रह है, श्री महादेव टेम्पल एट वाइकोम में, वो भी was led by Shri Narayan Guru because he was stopped by a so-called upper caste person from walking on the road leading to the famous temple, जिसकी वजह से ये आंदोलन लड़ा गया। Then Sivagiri pilgrimage जो है वो भी इनके तीन डिसिपल्स ने शुरू करी थी इनकी ब्लेसिंग के साथ, और आज भी आप वो पिलग्रिमेज लोग करते हैं to promote the virtues of cleanliness, education, devotion, agriculture, handicraft and trade. तीन संस्कृत टेक्स्ट ट्रांसलेट किए, तीन मेजर टेक्स्ट ट्रांसलेट किए एंड मोर देन 40 वर्क्स हैं इनके खुद के मलयालम, तमिल और संस्कृत में, right, following in the footsteps of Adi Shankaracharya. Then इनका जो ये ह्यूमेन और इगैलिटेरियन एटीट्यूड है, कहा जाता है कि केरला में ये स्पिरिट लाने में, मॉडर्न डे केरला में जो ये स्पिरिट देखा जाता है, owes to Shri Narayan Guru and his contributions in the early 20th century. आगे बढ़ते हैं, खादी, एरी शॉल और एरी स्टोल के बारे में बात करते हैं। तो असम गवर्नमेंट ने कहा कि हम अपने ग्रेड 4 एम्प्लॉइज को आ, खादी की शर्ट, एक एरी का शॉल और एक एरी का स्टोल देंगे as our tribute to Mahatma Gandhi and his movement for khadi. तो एरी सिल्क क्या है, क्यों सिग्निफिकेंट है? बिकॉज सिग्निफिकेंट है because it is one of those rare silks which is processed without killing the silkworm, right? तो इसको एक तरीके से, इसको इस वजह से पीस सिल्क कहा जाता है, या as a fabric of peace, ahimsa silk कह लीजिए। तो ये बहुत सिग्निफिकेंट है और अपनी इस फीचर की वजह से it is very very popular amongst vegans and Buddhists, जो मानते हैं कि बिना सिल्कवर्म को मारे हुए जो सिल्क बनाया गया है, that is the right silk, that is what one should be adopting. It is the only completely domesticated silkworm other than the Bombyx mori, right? इसको सिल्क ऑफ द पुअर भी कहा जाता है बिकॉज जितना ज्यादा ये पहना जाएगा उतना ज्यादा ये सॉफ्ट हो जाएगा and is a great textile to be worn all year round. तो ये है कहानी एरी सिल्क की।
बात करते हैं खादी की। तो खादी के बारे में तो आप जानते ही हैं, मैन्युफैक्चर्ड फ्रॉम कॉटन और फ्रॉम सिल्क और फ्रॉम वुलन यार्न। अगर सिल्क से हुआ है तो उसको खादी सिल्क कह देते हैं, वुलन यार्न से हुआ है तो खादी वूल कह देते हैं, राइट। हैंड स्पन फैब्रिक है ये, नेचुरल फाइबर क्लॉथ, और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बहुत ज्यादा पॉपुलर है, राइट। अ, बाकी कहानियां इसके बारे में हमें बहुत पता है। 1920 का जो कांग्रेस का सेशन था नागपुर में, वहां पे khadi was unveiled as a political weapon for rallying the, uh, citizens of this country in a spirit of Swadeshi to boycott the foreign goods. तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। पहला खादी प्रोडक्शन सेंटर जो था वो कठियावाड़ गुजरात में सेटअप किया था। अर्ली ट्वेंटीज और थर्टीज में खादी को प्रमोट करने के लिए बहुत सारे बोर्ड्स और एसोसिएशन सेटअप किए गए। 1948 में गवर्नमेंट ने इसको, इसकी कंट्रीब्यूशन, इसकी इंपॉर्टेंस रिकॉग्नाइज करी और इसको डीपीएसपी में भी ऐड किया अंडर द आर्टिकल 43। देन 1953 में, uh, all India Khadi and village industries board शुरू किया, जो आगे जाके Khadi and village industries commission बन गया, a statutory body. And seventh अगस्त जो है नेशनल हैंडलूम, हैंडलूम डे, uh, के रूप में मनाया जाता है, राइट। ये थी कहानी खादी की। आगे बढ़ते हैं, स्वामी विवेकानंद के बारे में बात करते हैं। Twelfth Jan is celebrated every year as national youth day. बचपन में ही स्पिरिचुअल बेंट ऑफ माइंड के थे, देवेंद्रनाथ टैगोर के पास गए, उनसे बातें करी, फिर मुलाकात हुई रामकृष्ण परमहंस से 1881 में। उनको मिले तो ऐसा लगा कि हाँ, मेरे सवालों का जवाब इनके पास है और उनको अपना गुरु मान लिया। कंट्रीब्यूशन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, introducing yoga and Vedanta to the western world and is known for his speech at the parliament of world's religions in 1893 in Chicago. तो यहाँ पे जो उन्होंने स्पीच दी उससे बहुत ज्यादा पॉपुलर हुआ योग और Vedanta, rather Hindu philosophies western world को उन्होंने पेश करी। इसको कई बार नियो वेदांत भी कहा जाता है, an interpretation of Hinduism through a western esoteric lens, जो स्वामी विवेकानंद ने दुनिया के सामने रखा, राइट। खत्म करने से पहले, आगे नेक्स्ट वीक के प्रीक्योर पे आने से पहले आपको बता दें कि हमारा 2021 के लिए जो क्रैश कोर्स है प्रीलिम्स का वो शुरू हो गया है। स्टैटिक कंपोनेंट्स जो हैं वो ऑलरेडी आपके साथ कवर किए जा रहे हैं। करंट अफेयर्स मॉड्यूल जो है वो मिड ऑफ फरवरी में शुरू हो जाएगा।
You can opt for only current affairs module or you can opt for both static plus current affairs in the form of crash course along with the prelim test series. So this is something that we started with. This is something that we are extremely happy about, क्योंकि जितना एफर्ट इसमें जाता है हमें पता है कि उतने ही इसके रिटर्न्स स्टूडेंट्स को दिखते हैं। तो year after year we put the maximum effort in these because ये मैक्सिमम रिटर्न लेके आता है हमारे स्टूडेंट्स के लिए। तो do check these out, these courses on sleepyclasses.com. आगे बढ़ते हैं, इस वीक के प्रीक्योर के बारे में बात करते हैं। इस वीक जो खबरें हिस्ट्री और आर्ट और कल्चर से जुड़ी हुई न्यूज में रही थी, राइट, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में बांग्लादेश मिलिट्री से एक 122 मेंबर स्ट्रॉन्ग कंटिंजेंट आया जिन्होंने हमारी रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस में पार्टिसिपेट किया। बांग्लादेश आर्मी, नेवी और एयरफोर्स से ये सोल्जर्स कंप्राइज कर रहे थे, राइट। पर्पस क्या था? To honour the 1971 liberation war and carry forward the legacy of the Mukti Jodhas, जिन्होंने बांग्लादेश की लिबरेशन के लिए काम किया। और ये 50 इयर्स ऑफ जो हमारे टाइज हैं जो 2021 में पूरे हो रहे हैं, इसको कमेमोरेट करते हुए इस पूरे साल में सेवरल जॉइंट एक्सरसाइजेज प्लान्ड है हमारी बांग्लादेश आर्म्ड फोर्सेस के साथ, राइट। आगे बढ़ते हैं, भारत पर्व की बात करते हैं। तो भारत पर्व क्या है? ये एक फेस्टिवल है to celebrate the spirit of India and to generate patriotic fervour in the people of the country. 2016 से ये हर साल मनाया जाता है। ऑर्गेनाइज करती है इसको ministry of tourism. It is celebrated at the ramparts, in front of the ramparts of the Red Fort on the occasion of Republic Day. तो सेवरल स्टेट्स की, यूटीज की, मिनिस्ट्रीज की, government and semi government boards, bodies, right, museums, galleries, ये सब अपनी अपनी कुछ कुछ झांकियां पेश करते हैं, पेविलियंस सेटअप करते हैं और अपने बारे में कुछ बताते हैं ताकि देश में यूनिटी प्रमोट करी जा सके, एक सेंस ऑफ टुगेदरनेस प्रमोट करी जा सके under the agenda, under the idea, under the vision of एक भारत श्रेष्ठ भारत, राइट। तो ये है आपका भारत पर्व। 27th to 31st जनवरी तक सेलिब्रेट किया गया इस पर्टिकुलर साल में अगर हम बात करें तो।
Right. Then battle of Bhima Koregaon, तो बड़ी ही हॉटली कंटेस्टेड इशू है ये। Apparently a small force of British troops, roughly 800 British troops, fought against a 30,000 strong Maratha army, and initial successes उनको इतने मिले इस बैटल में that the eventually Maratha surrendered, uh, Peshwa surrendered and the British won. जो ब्रिटिश मानते हैं कि हमारी एक one of the proudest victories है इन द बैटलफील्ड। और प्रिडोमिनेंटली जो, जो, uh, ब्रिटिश, uh, ट्रूप्स थी उनके साथ जो लोग लड़ रहे थे, they, uh, belonged to the Mahar caste, right, supposedly a low caste, low caste. तो उनके लिए एक बड़ा ये, uh, सिंबल ऑफ, uh, प्राइड है, मैटर ऑफ प्राइड है that they won a victory against Brahmanical oppression. So it is symbolic of Dalit assertion, Dalit victory against Brahmanical oppression. तो बैटल है ये जनवरी द फर्स्ट 1818 की, राइट। अभी इस पे बहुत हमारे पास, अ, हिस्टोरिकल एविडेंसेस या जो गजेट है उसमें हमारे पास बहुत इस पे क्लैरिटी नहीं है कि क्या कास्ट थी उन लोगों की जिन्होंने ब्रिटिश के लिए लड़ाई लड़ी, बट हाँ ये जरूर हमारे पास, अ, गजेट में लिखा हुआ है कि ब्रिटिश ट्रूप्स बहुत कम थी, मराठा ट्रूप्स बहुत ज्यादा थी, and the British won a famous victory, right. They surrounded the Marathas and, uh, eventually the Peshwa, uh, fled. He was captured and he surrendered and he was kept in Bithur until his death in 1851. तो यहाँ पे जो, uh, पेशवा थे, uh, he was Bajirao the second and he passed away in 1851. And इनके जो आगे adopted son थे Nana Sahib Peshwa, he was the last titular head of the Peshwai system. इनको ब्रिटिश ने, uh, पेंशन देने से मना कर दिया था and that is why he participated in the revolt of 1857 against the British, but, uh, he was captured. In fact, he was not captured, he had fled to Nepal and where he is supposed to have lived his last years, right? News में क्यों है? क्योंकि जो यूनाइटेड नेशन का office of the high commissioner for human rights है, जो दुनिया भर में, अ, ह्यूमन राइट्स का एडवोकेट है, अ, कि जो डोमेस्टिक कोर्ट्स हैं वो अपने कॉन्स्टिट्यूशनल और जुडिशियल, जुडिशियल फंक्शंस, अ, निभाएँ, इंटरनेशनल लीगल, अ, ऑब्लिगेशंस फुलफिल करें, तो they are seeking, uh, seeking an intervention कि जिन भी लोगों को इसके, अ, प्रोटेस्ट के कॉन-, अ, के कॉन्टेक्स्ट में अरेस्ट किया गया है, they should be released.
बात करते हैं गोविंद बल्लभ पंत की, तो उनका एक स्टैचू है which is being relocated as part of the construction of the new parliament, right? तो Govind Ballabh Pant, he served as the first chief minister of, uh, Uttar Pradesh, uh, after the independence of India, and because of his exemplary performance in the state, wherein he abolished the, uh, zamindari system, stabilized the economic condition of the state, he was inducted by Prime Minister Nehru in his cabinet as the Union Home Minister. And as part of the cabinet as Home Minister, एक बहुत अहम भूमिका निभाई उन्होंने in the reorganization of states along linguistic lines and establishing Hindi as the official language of India. And because of his services and his contribution, he was awarded the Bharat Ratna. Right? Then, born on 10th of September in 1887 in a village called Khunt near Almora, एक महाराष्ट्रियन ब्राह्मण फैमिली में इनका जन्म हुआ। Was a lawyer initially. 1914 में इन्होंने एक लॉ चैलेंज किया that required locals known as coolie beggars, कि उन्होंने ट्रैवलिंग ब्रिटिश ऑफिसर्स का लगेज कैरी करना है फॉर फ्री। तो कूली बेगर्स वाला जो ये लॉ था इन्होंने चैलेंज किया। पॉपुलैरिटी हुई तो ही contested to for the legislative assembly of the United Provinces of Agra and Oudh, वहां पे जीते, असेंबली में गए, कांग्रेस ज्वाइन करी, राइट। कांग्रेस के सत्याग्रह में, मूवमेंट्स में पार्टिसिपेट किया, सॉल्ट मार्च में पार्टिसिपेट किया and rose to prominence because of his political skills, because of his oratory skills. And 1937 के इलेक्शन में he was elected unchallenged as the leader of the Congress party in the United Provinces और यूनाइटेड प्रोविंसेस के पहले चीफ मिनिस्टर बने under Government of India Act 1935 and independence के बाद भी ये चीफ मिनिस्टर बने उत्तर प्रदेश के। पंडित बद्रीदुर पांडे आ, इनके एक क्लोज एसोसिएट थे, उनके साथ मिलकर उन्होंने एक वीकली, वीकली पेपर शुरू किया शक्ति, जहां पे ये कुमाऊं रीजन के प्रॉब्लम्स हाईलाइट करते थे और कैंपेन करते थे उनके बेटरमेंट के लिए, राइट। गोविंद बल्लभ पंत की ये कहानी। चीफ मिनिस्टरशिप के बाद उनको इंडक्ट किया प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने as the home minister and he served in this position till his death in 1961। तो जमींदारी सिस्टम को अबॉलिश किया, मोनोगमी कंपलसरी किया हिंदू मेन के लिए, हिंदू वुमेन को राइट्स दिए डिवोर्स के और to inherit ancestral property, right. ये इनकी मेजर कंट्रीब्यूशंस गोविंद बल्लभ पंत।
आगे बढ़ते हैं, कला उत्सव के बारे में बात करते हैं। तो कला उत्सव आ, को एड्रेस किया यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने रिसेंटली, इस वजह से ये न्यूज में था, राइट। स्पिरिट जो फॉलो करता है ये कला उत्सव, एक भारत श्रेष्ठ Bharat, right. There are multiple aspects but one India. तो कला उत्सव 2020 जो था, नाइन आर्ट फॉर्म्स में यहाँ पे कंपटीशन किए गए, classical singing, traditional folk song, classical instruments, traditional folk instruments, classical dance, folk dance, visual arts, 2D, visual arts 3D और लोकल गेम्स। तो लोकल गेम्स वाली जो चीज है वो इस साल ही इंट्रोड्यूस करी गई थी। तो कला उत्सव के बारे में इतना ही, राइट। आगे बढ़ बात करते हैं, पथारू घाट की बात करते हैं। तो पथारू घाट क्या है? 1919 में जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था। उससे 25 साल पहले असम में एक सिमिलर इंसिडेंट हुआ था। Unarmed peasants, they were protesting against the increase in land revenue levied by colonial administration, जब उनके ऊपर military opened fire and there were several several casualties, right. Uh, जो हमारे पास सरकारी आंकड़ा है वो ये कहता है कि 15 लोगों की मौत हुई थी एंड 37 वर वुंडेड, बट जो एक्चुअल नंबर्स हैं वो इससे कई ज्यादा ऊपर हैं। आज की डेट पे वहां पे एक मार्टिर्स कॉलम एग्जिस्ट करता है जहां पे ये incident took took place. Patharughat, a small village in Assam Darrang district. तो क्या हिस्ट्री है इस पथरुघाट अपराइजिंग की? तो ब्रिटिश ने अनेक्स किया असम को 1826 में, लैंड टैक्सेस लगाने शुरू कर दिए, फार्मर्स रिजेंटेड बट लगाते गए। 1893 में ब्रिटिश ने डिसाइड किया एग्रीकल्चरल लैंड टैक्स बढ़ाने का, रिपोर्टेडली बाय 70 टू 80%। तो अर्लियर तो क्या होता था, पेजेंट्स जो कुछ टैक्स वगैरह भी देते थे, कई बार उसको सर्विसेज के अगेंस्ट भी पे आ, कर लेते थे कि we would provide some service instead of cash tax जो पे करना है। यहां पे ब्रिटिश ने कहा कि नहीं, कैश में टैक्स लेंगे और टैक्स बढ़ा दिया। Now the peasants began protesting the move by organizing Raj Mels और peaceful people's convention, right, Raj Mels. अब ये पीपल्स कन्वेंशंस होती गई होती गई। अब ब्रिटिश ने कहा कि नहीं, ये तो सेडिशन का ब्रीडिंग ग्राउंड है, चाहे ये गैदरिंग्स एसेंशियली पीसफुल और डेमोक्रेटिक ही होती थी। तो जब भी एक राजमेल होता था, British came down on it with a heavy hand. और फाइनली जनवरी 28, 1894 को ऐसी ही एक राजमेल में British military opened fire leading to several people being killed and wounded. तो असमीज लोगों के लिए ये काफी एक बड़ा सिंबॉलिक दिन है। एक दिन है जब Ahoms defeated the Mughals in 1671, thwarting the forward movement of the Mughals in the east. और दूसरा ये है पथरुघाट, जो बहुत ही एक सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस रखता है असमीज कम्युनिटी में, right. Even though it's called the Pathrughat Ron और द बैटल ऑफ पथरुघाट, ये एक मिसनोमर है क्योंकि एक simple democratic peaceful non violent movement थी जिसके ऊपर British military opened fire, right. It can also be labelled as a precursor to the civil disobedience movement started by Mahatma Gandhi, right. हर साल जनवरी 28 को कृषक शहीद दिवस मनाया जाता है to commemorate this incident, to commemorate this event, right. यह है Pathrughat uprising of Assam in 1890, right. Lala Lajpat Rai के बाद के बारे में बात करते हैं। He is known as Punjab Kesari, was born on 28 January 1865, joined the Arya Samaj because Swami Dayanand Saraswati से बहुत इन्फ्लुएंस है, उनकी उनकी टीचिंग से बहुत इन्फ्लुएंस हुए। हिसार जो उस टाइम पे पंजाब में आता था, अब हरियाणा में आता है, वहां पे इन्होंने लॉ प्रैक्टिस करना शुरू किया। Served as the founding member of Bar Council of India in Hisar, then also set up a branch of the Indian National Congress in Hisar, also set up a branch of Arya Samaj in Hisar, right? Then uh, participated in the 1888 and 1889 sessions of Congress, very, very early days. Only one of the four uh, delegates participating in the uh, annual session of Congress. Then Lahore High Court गए, वहां पे प्रैक्टिस किया लॉ। द ट्रिब्यून के लिए रेगुलरली लिखना शुरू किया। पंजाब नेशनल बैंक सेटअप करने में बहुत अहम भूमिका निभाई। Then Dayanand Anglo Vedic School managing committee establish करी, जो आज डीएवी स्कूल रन करती है, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल रन करती है। देन कैलकाटा स्पेशल सेशन जो हुआ 1920 में आईएनसी का, वहां पे एज प्रेसिडेंट सर्व किया। Servants of the People Society found करी 1921 में, राइट। इनिशियली हेडक्वार्टर्स इसके लाहौर में थे, then after partition they move to Delhi. Simon Commission जब आया तो साइमन गो बैक का नारा देके इन्होंने एक मूवमेंट शुरू करी साइमन कमीशन के अगेंस्ट। गुलाब देवी चेस्ट हॉस्पिटल शुरू किया in memory of his mother who had died due to tuberculosis, right.
देन इसके अलावा इनके ऑनर में लाला लाजपत राय ट्रस्ट सेटअप करी 1959 में by a group of philanthropist who belongs to Punjab and government of Haryana ने 2010 में इनको ऑनर करते हुए Lala Lajpat Rai university of veterinary and animal sciences setup करी, शुरू करी। ये लाला लाजपत राय की कॉन्ट्रीब्यूशंस, राइट। दो हफ्ते के प्रीक्योर की यहाँ पे समाप्ति हुई है। थोड़ा सा लंबा था बट डिटेल में सारी न्यूज आपके साथ डिस्कस करी है, राइट। ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि करंट अफेयर्स आपके साथ डिटेल में डिस्कस होते रहें तो हमारे प्रीलिम्स क्रैश कोर्स पे आप नजर मार सकते हैं। जो लोग 2022 में अटेम्प्ट देना चाहते हैं, 2022 के एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए हमने जो अपने पीसीएम बैच हैं और जो ऑप्शनल बैच हैं और जो एसए बैच हैं वो लॉन्च कर दिए हैं, राइट। नॉर्मली ये जो कोर्सेज हैं, ये जो बैचेस हैं, हम जुलाई में शुरू करते हैं because July to sort of March and April gives them enough time to prepare. But इस बार हमने क्या किया है, आपके साथ कोर्सेज मार्च में ही शुरू कर देंगे और अगले साल uh, या इस साल दिसंबर तक, जनवरी तक आपके साथ ये कोर्सेज चलेंगे। एंड इनफ स्पेस दिया है, इनफ टाइम दिया है आपको कि आप कुछ सिलेबस पढ़ें, फिर उसको रिवाइज करें, फिर पढ़ें और फिर रिवाइज करें, ताकि आपकी प्रिपरेशन इतनी सॉलिड हो जाए कि जनवरी तक आपका सारा सिलेबस स्टैटिक का खत्म हो जाए। देन फेब्रवरी ऑनवर्ड्स आप अपनी रिवीजन भी शुरू कर दें, करंट अफेयर्स ऐड करना शुरू कर दें, प्रीलिम्स के टेस्ट प्रैक्टिस करना शुरू कर दें, राइट, ताकि by the time you have to write your prelims in May and June, you have at least gone through two rounds of three rounds of revision and have solved enough number of papers ताकि आप पहली बार में ही प्रीलिम्स क्रैक कर पाएं 2022 का, राइट। तो आज के हिस्ट्री के प्रीक्योर में इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीक हिस्ट्री के प्रीक्योर में। तब तक के लिए thank you and keep watching.